नमस्कार दोस्तों, रोहित है। जो सत्तरवीं BPSC आपका होने वाला है उसके एग्ज़ाम डेट और एग्ज़ाम टाइमिंग के बारे में थोड़ा सा हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। बहुत ज़्यादा चांस है कि आपका जो एग्ज़ाम है वो नवंबर में होगा। बहुत ज़्यादा हम लोगों ने पहले भी कहा था और वो बहुत कॉमन सेंस है, बहुत ही एविडेंट है कि नवंबर में एग्ज़ाम होगा, क्योंकि अगर मानते हैं कि फर्स्ट वीक ऑफ सितंबर में वो नोटिफिकेशन भी लाते हैं तो एक महीना उन्हें वक्त लगेगा, डेढ़ महीना, तो नवंबर में या तो फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर में हो सकता है या सेकेंड वीक ऑफ नवंबर में हो सकता है, छठ के बाद होगा, यही तो हो सकता है। लेकिन नवंबर में आपका एग्जाम हो जाएगा। नंबर ऑफ सीट्स भी ज़्यादा होगा क्योंकि चुनाव का वर्ष है और बहुत चांसेस है कि Bihar administrative service, Bihar police सेवा जिसमें DSP वगैरह बनते हैं, उसके सीट्स ज़्यादा होंगे, तो इसको कन्वर्ट करने की कोशिश करिएगा, क्योंकि यू नेवर नो कि एक बेकार सा चेयरमैन आएगा, पूरे सिस्टम को कोलैप्स कर देगा। अगर अभी आप झारखंड पीसीएस को देखेंगे तो उसका सब चीज़ अच्छा चल रहा था, उसका चेयरमैन हटी नील-, नीलिमा करकट्टा, सारा चीज़ खटाई में चला गया। हम लोग के अपने जो चेयरमैन थे अतुल प्रसाद, वो इतना अच्छा काम कर रहे थे, इतना अच्छा रिफॉर्म कर रहे थे, पर कुछ गलत भी कर रहे थे तो उनकी भर्त्सना भी होती है, पर कुछ अच्छा काम कर रहे थे, कम से कम कैलेंडर्स को फॉलो कर रहे थे। रिजल्ट अगर 69 का भी मेंस का रिजल्ट फंसा हुआ है, अब जब मेंस का रिजल्ट फंसा हुआ है, जो रिजल्ट आने से पहले वो अपने ट्विटर हैंडल पे अपडेट कर देते थे, तो चीज़ें बहुत स्मूथली हो रही थी। कोई बेकार सा चेयरमैन आया है, उसको अपना टाइम पास कर रहा है, नाम के आगे अपना अंतिम बार लगा लेगा कि भाई हम BPSC के चेयरमैन थे, बस मामला खत्म है। तो जो अपॉर्चुनिटी इस बार मिल रही है, ट्राई टू कन्वर्ट दिस, नहीं तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। दूसरी बात का, आपका एग्जाम का जो टाइमिंग होता है, आपको भी पता है कि 12 से 2 बज के टाइमिंग होता है, 12 से 2 के बीच में आपका एग्जाम होता है। तो ये इमेटेरियल है कि आप नाइट में पढ़ते हैं या आप दिन में पढ़ते हैं या सुबह में आप उठते हैं। आप नॉन निगोशिएबल ये है कि 12 बजे से 2 बजे के बीच में आप टेबल कुर्सी पे बैठेंगे, आपको बैठना ही बैठना है, आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं। It is non negotiable whatsoever. अगर आप मानते हैं कि सुबह में 5 बजे सोते हैं तो आप 11 बजे उठिए, आप कुछ भी नहीं कर सकते, आपको उठना पड़ेगा क्योंकि 12 से 2 आपका एग्जाम होता है। और ये सब चीज़ें बहुत छोटी-छोटी अभी प्रतीत होंगी कि सर ये तो बहुत छोटी बात है, पर ये जो छोटी-छोटी बातें हैं ये प्रभावित करती हैं, आपका एक या दो अंक को प्रभावित करता है, एक या दो नंबर को ही प्रभावित करता है, क्योंकि बॉडी क्लॉक एडजस्टेड नहीं होता है और इससे आप अंदर हो सकते हैं और बाहर हो सकते हैं। तो आप इसको फॉलो करेंगे, ये नॉन निगोशिएबल है, इस पर कोई समझौता नहीं हो सकता है। हम पहले आपसे कुछ बात करें उससे पहले दो तीन चीज़ को स्पष्ट करना चाहते हैं। हम एक स्टोरी से स्टार्ट करना चाहते हैं। इस व्यक्ति का नाम है जॉन किट्स। ये मेरे बहुत पसंदीदा हैं और अगर इंग्लिश साहित्य किसी ने पढ़ा होगा तो जॉन किट्स का वो पसंद करता ही होगा जॉन किट्स को। पर जो इंग्लिश साहित्य के स्टूडेंट नहीं हैं, आपने वर्ड्सवर्थ का नाम सुना होगा, आपने शेक्सपियर का नाम सुना होगा, पर हो सकता है कि आपने जॉन किट्स का नाम नहीं सुना होगा। पर यकीन मानिए, जॉन किट्स वर्ड्सवर्थ से बड़ा लेखक है, शेक्सपियर के बराबर का लेखक है, पर इस व्यक्ति को उतना ड्यू रिगार्ड अंग्रेजी साहित्य में नहीं मिल पाया।
इस व्यक्ति का जन्म 1795 में होता है, 1821 की आयु में मर जाते हैं। इसका मतलब कि पंचानवे में से घटाओगे तो 26 साल की आयु में मर जाते हैं जॉन किट्स। जॉन किट्स 21 साल की आयु में एक किताब लिखते हैं, Imitation of Spenser, fantastic book, On Solitude, Calidore, To My Brothers. ये सब वो रचनाएं हैं जो अप्रतिम रचनाएं हैं, जिसका कोई तोड़ नहीं है। अगर आप जॉन किट्स की तारीफ में अगर आप सुनना चाहते हैं तो जॉन किट्स के बारे में ये कहा जाता है कि if England was given a chance to recall from heaven one of his greatest son, the honour will fall on John Keats. आप सोच लो, इस लेवल का ये व्यक्ति लेखक है। पर आप सोच रहे हो कि ये सब आप क्या बता रहे हैं, इसका तो कोई मतलब नहीं हो रहा है, इसका कोई तुक नहीं हो रहा है। I will latch the points. एक बहुत बड़ा लेखक था जॉन गिब्सन लॉकहार्ट, उसकी एक किताब आती थी, उसकी एक मैगजीन पत्र, पत्रिका आती थी ब्लैकवुड मैगजीन, उसमें एक वो आर्टिकल लिखता है और वो आर्टिकल से इतने प्रभावित हो जाते हैं जॉन किट्स कि जॉन किट्स की देहांत होती है कैदे से, तो जॉन किट्स की देहांत टीबी से होती है, पर लॉर्ड बायरन उस समय का बहुत बड़ा लेखक है, वो लिखता है कि John Keats was snuffed out by an article. वो आर्टिकल से इतने दुखी हो जाते हैं कि उनका देहांत हो जाता है। My dear friends, if you will fail to use this opportunity, if you will fail to clear the 70th BPSC examination, you will be on daily basis snuffed out by the taunt of your relatives. हम ये नहीं कहते कि ये एग्जाम सब कुछ है। हो सकता है कि 50 साल के बाद तुम बहुत फेमस हो जाओ। जॉन किट्स भी बहुत फेमस हुआ, इसके एक, एक आर्टिकल से कुछ नहीं होता है। ओड टू साइकिल लिखता है, ओड टू मेलनकली लिखता है, and this were enough to restore the reputation of the Keats. Keats को तो लोग जानता है ना जो अंग्रेजी साहित्य पढ़ता है तो, पर उसके मरने के बाद लोग उसको जानता है। हम ये नहीं कह रहे हैं कि आप SDM नहीं बनेंगे, DSP नहीं बनेंगे तो आप सफल नहीं होंगे जीवन में, बिल्कुल सफल होंगे, पर कुछ और फील्ड में सफल होंगे, पर 20 साल 30 साल के बाद सफल होंगे, 10 साल के बाद सफल होंगे, जब आपका समय बीत गया होगा। जो आपका जवानी का पीक टाइम है उस समय आप ताना से डेली बेसिस पे ताना से गुजरेंगे और वो आपके कॉन्फिडेंस को, आपके आत्मस्वाभिमान को, आपके आत्मसम्मान को कुदेरते रहेगा, कुरेदते रहेगा। तो मेरा आपसे कोशिश है कि अगर आप इस फील्ड में हैं तो अपने जी जान को लगाइए। और 2 महीना का बात है, इफ 2 महीना का अगर संघर्ष आपको जीवन भर का सुकून और प्रतिष्ठा दे सकता है तो it is worth giving the time, it is worth putting your heart and soul in this. Will leave no stone unturned from our side my friend. तो अभी हम आपको एक शेड्यूल बताने की कोशिश करेंगे। ये साइंटिफिक शेड्यूल है, फिजिबल शेड्यूल है, पर 2-3 चीजें हैं। जो भी वर्किंग प्रोफेशनल्स हैं आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, आपके लिए एक हम, एक हम अलग से शेड्यूल बना देंगे। जो महिला हैं, जो वीमेन हैं, जो हाउसवाइफ हैं, आप बता दीजिएगा, आपके लिए हम अलग से शेड्यूल बना देंगे। ये शेड्यूल उनके लिए बनाए हैं जो कंप्लीटली कंप्लीट प्रिपरेशन मोड में है कि भाई हम एक साल छुट्टी लेकर बैठे हुए हैं और हमको बस तैयारी ही करना है और कुछ नहीं करना है। सैक्रोसैंक्ट ये है कि 12 बजे से 2 बजे के बीच में आपका फ़ोन आपके पास नहीं होना चाहिए, ना कोई रील चलेगा, ना इंस्टाग्राम चलेगा, ना मम्मी से बात होगा, ना पापा से बात होगा, सब कुछ आपके समक्ष हम प्रस्तुत करना चाहते हैं। अगर हम मानते हैं कि कोई लड़का मानते हैं कि रात में पढ़ता है, 5 बजे सोता ही है, तो उसके लिए ये रूटीन फेल कर गया है ना। तो तुम उसके हिसाब से नंबर ऑफ आवर्स को ध्यान रखना और उसके हिसाब से एडजस्ट कर लेना। जो हम रूटीन बता रहे हैं ये सैक्रोसैंक्ट नहीं है। तुम नंबर ऑफ आवर्स पे फोकस करना और यहाँ पर देखना बीच वाले सेगमेंट पे कि किस चीज़ को पढ़ना है, कब पढ़ना है, तुम अपने टाइम टेबल के हिसाब से उसको एडजस्ट कर लेना। क्योंकि 50% हम मान के चलते हैं कि लोग जो कोई बिहार में जो तैयारी करते हैं वो सुबह में उठ जाते हैं, तो उनके हिसाब से हमने इसको बनाया है। तुम इसको फ्लेक्सिबल हो चेंज करने के लिए, इस पर तुम ध्यान देना और इस पर ध्यान देना, इस पर ध्यान बिल्कुल भी मत देना। अब देखो, हम ये मान के चलते हैं कि तुम सुबह में 8 बजे उठ जाते होगे। 8 से 8:45 तक जो भी आपकी दैनिक क्रम है आप उसको कर सकते हैं, ब्रश व्रश करके अपना जो भी फ्रेश होना है फ्रेश हो सकते हैं। आप 8:45 से 10 बजे तक पढ़ेंगे, 1 घंटा 15 मिनट का वक्त होता है। इस समय आपको वीडियो नहीं करना है। क्यों? क्योंकि दिमाग फ्रेश है, आप सुबह में उठकर उठे हैं तो बैटरी चार्ज है बॉडी का। एमसीक्यू लगाने नहीं बैठना है। इस समय आपको कोई भी नया टॉपिक पढ़ना है। जैसे मानते हैं कि अगर आपको पॉलिटी में फंडामेंटल राइट पढ़ना है, या हो सकता है कि क्विट इंडिया मूवमेंट पढ़ना है, या हो सकता है कि आपको साइंस में फिजिक्स पढ़ना है, हो सकता है सेल टैक्सोनॉमी आपको पढ़ना है, तो आप इस टॉपिक को इसी समय पढ़ेंगे सुबह में, क्योंकि बॉडी चार्ज है, नया नया चीज आप इसको ग्रैब कर सकते हैं। एमसीक्यू में नहीं बैठना है, वीडियो को नहीं पढ़ना है, क्योंकि वीडियो में सामने वाला आपको एक असिस्टेंस प्रोवाइड करता है, आप बस उसको सुनते रहते हैं। फिर 10 बजे से 10:30 के बीच में ब्रेक का आपको प्रावधान है। आप ब्रेक के लेके चाय पी सकते हैं, नाश्ता कर सकते हैं, जो भी आपको करना है कर सकते हैं, फोन पे बात कर सकते हैं, रील देख सकते हैं, यूट्यूब देख सकते हैं। ब्रेक का भरपूर प्रावधान है। 10:30 से 11:30 में आप बैठ के पढ़ेंगे और ये सबसे इंपॉर्टेंट, अगर आप मुझसे पूछेंगे तो सबसे इंपॉर्टेंट टाइम आपका ये है, क्योंकि आपका ऑलरेडी 1 घंटा से वार्म अप हो चुका है। ये आपका मोस्ट इफेक्टिव टाइम है क्योंकि आप ब्रेक लेकर उठ चुके हैं। आप रिवीजन करेंगे। रिवीजन मानते हैं कि कल आपने प्रियम्बल पढ़ा था, या हो सकता है कि कल आपने फंडामेंटल ड्यूटी पढ़ा था, या हो सकता है कि आपने कल अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पढ़ा था, या हो सकता है कि कल आपने डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ा था। आपने जो कल पढ़ा है आप उसको 1 घंटा समय देंगे। Revision is the key to succeed in this examination my dear friends. अभी आपको लग रहा हो कि बहुत ट्रिवियल बात कर रहा है, पर यही लोग फॉलो कर रहे हैं और सफल हो रहे हैं। तो आप उस समय 1 घंटा 15 मिनट पढ़ें, अभी आप 1 घंटा पढ़े तो आप 2 घंटा 15 मिनट पढ़ चुके हैं। फिर आप ब्रेक ले लेंगे 11:30 से 12 बजे के बीच में। जिस व्यक्ति से आपको बात करने में अच्छा लगता है, घर वाले, परिवार वाले, दोस्त यार, जो भी दोस्त यार हैं, <clears throat> सॉरी, हो सकता है आपको यूट्यूब देखने से अच्छा लगता हो, हो सकता है आपको इंस्टाग्राम देखने से अच्छा लगता हो, आप उसको देख के अपने आप को चार्ज होइए। आपका ब्रेक का टाइम है ये, जो है मोस्ट महत्वपूर्ण टाइम है, क्योंकि आपका BPSC का एग्जाम इसी समय होता है 12 बजे से 2 बजे के बीच में। व्हाटसोएवर आप फोन नहीं उठाएंगे, अपने घर वालों को बोल दीजिए, अपने रिलेटिव को बोल दीजिए, जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ है 12 बजे से 2 बजे के बीच में आपके अनुपस्थित रहने से भारत और अमेरिका का कोई डील कैंसिल नहीं हो रहा है। वो जो महत्वपूर्ण कॉल है वो 2 बजे के बाद भी किया जा सकता है, 2 बजे के बाद भी आप उसको हैंडल कर सकते हैं। इस 12 बजे से 2 बजे के बीच में आपको क्या करना है, आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन चार्ट जाना है।
Sorry, previous year question chart जाना है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन किस किताब से करोगे तो Tarkash से ही करना है। क्यों Tarkash से करना है? BPSC Concept Wallah कहीं है, इसी से करना है। यूजुअली हम परहेज करते हैं, पर तुमको बहुत स्पष्ट बोलना चाहते हैं, आपको इसी से करना है क्योंकि मार्केट में जो भी किताब है वो केवल सीसीई को कवर करता है, बहुत होता है तो एएओ को कवर करता है, बहुत होता है तो सीडीपीओ को कवर करता है, पर बिहार जुडिशियरी को नहीं कवर करता है, असिस्टेंट इंजीनियर को नहीं कवर करता है, सैनिटरी मैनेजमेंट को नहीं कवर करता है, हेडमास्टर को नहीं कवर करता है। बहुत तरह का एग्जाम है जिसको वो कवर करता ही नहीं है। तो इस Tarkash में वो सारे क्वेश्चंस दिए हुए हैं, तो आप इसको जरूर कवर करेंगे। ये जो Tarkash वाली किताब है ये हिंदी माध्यम में भी अवेलेबल हो चुका है। तो जब हिंदी माध्यम में भी अवेलेबल हो चुका है तो अब आपको दिक्कत नहीं है। कल से ये किताब हिंदी माध्यम में भी अवेलेबल है। तो जब हिंदी माध्यम में अवेलेबल है तो जो भी आपका दुकान है, पटना का, दिल्ली का, वहां पर अवेलेबल है, तो अब आप इसको हिंदी वाला भी ले सकते हैं। And it is one of the best book, आप इसी को लेंगे। तो जो भी PYQ का किताब क्वेश्चन है आप उसको याद कर जाएंगे, एक्सप्लेनेशन के साथ बहुत डिटेल दिया हुआ है। याद इन द सेंस कि एकदम आपके दिमाग में छप जाना चाहिए, आपके पास कोई उसका विकल्प नहीं है। उसके बाद आप क्या करेंगे कि हो सकता है सर हमने PYQ कर लिया, तो मैग्रो हिल का ही आता है, अमेजन फ्लिपकार्ट वगैरह सब पर अवेलेबल है, वो एनसीईआरटी बेस्ड है प्रैक्टिस बुक, आप उसको खत्म करेंगे। और PYQ थीम पर बेस्ड है, आप उसको खत्म करेंगे, आपके पास कोई विकल्प नहीं है, उसमें टॉपिक वाइज दिया हुआ है। तो आप बोलेंगे कि सर टेस्ट सीरीज नहीं लगा लेंगे क्या? नहीं लगाना है अभी, जब तक नोटिफिकेशन नहीं आता है। अगर आप टेस्ट सीरीज लगा रहे हैं तो गलत कर रहे हैं। तो आप सोचेंगे कि आप ऐसा क्यों कर रहे हैं। देखो पहला ये कभी सोचो, वीडियो पॉज करो और सोचो कि टेस्ट सीरीज का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है। पूरा दुनिया टेस्ट सीरीज लगा रहा है तो हम भी टेस्ट सीरीज लगा रहे हैं, इसके लिए लगा रहे हैं क्या? नहीं। जो टेस्ट सीरीज में जो क्वेश्चन मिल रहा है आपको किस लेवल का क्वेश्चन मिल रहा है, वही दरोगा में चल रहा है, वही टीआरई में चल रहा है, वही सब जगह क्वेश्चन चल रहा है, उसी को घुमा कर दे दिया गया है आपको, और कुछ नहीं दिया गया है। क्वेश्चंस का स्टैंडर्ड नहीं है। देखो पहले टेस्ट सीरीज का काम है कि यहां पे सर एक होल है, इसको वो प्लग करेगा। जो जो आपकी तैयारी में थोड़ा बहुत होल है उसको प्लग करने का काम टेस्ट सीरीज करता है कि हो सकता है कि हम फंडामेंटल राइट पढ़े हो पर उसमें कोई चीज ध्यान वाला टॉपिक हो हमारे दिमाग से स्किप कर गया हो तो उसको प्लग करेगा। पर अगर आपकी तैयारी में अभी इस तरह का सिस्टम बना हुआ है, इतना बड़ा खाली जगह है, तो इसको टेस्ट सीरीज तुम 35 भी बना लोगे ना तो प्लग नहीं कर पाएगा। अभी का जो एक महीना है नोटिफिकेशन के समय का पहले का जो टाइम है, इस होल को प्लग करने का टाइम है, इसको तुम प्लग करो। कैसे प्लग करोगे? तो कोई भी अभ्यास पुस्तिका ले लो जिसपे तुम कम से कम 50 या 100 क्वेश्चन, एकदम अच्छा क्वेश्चन एनसीईआरटी बेस्ड हो उससे बना लो। जो तुमको मैग्रो हिल का बोले वो पसंद है, नहीं तो अगर तुमको एक्स का पसंद है, वाई का पसंद है, जेड का पसंद है, लैम्डा का पसंद है, डेल्टा का, उसका तुम कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। जिस पर भरोसा है उसका कर लो।
ऐसा नहीं है कि हमारा करो, किसी का कर लो जिस पे भरोसा है, पर कोई भी सब्जेक्ट जो तुम्हारा वीक है, हो सकता है तुम्हारा बायो वीक होगा, हो सकता है तुम्हारा फिजिक्स वीक होगा, हो सकता है तुम्हारा पॉलिटी वीक होगा। भाई ये जो तुम्हारा बड़ा सा जो होल हो रखा है, ये टेस्ट सीरीज कभी नहीं इसको फिल कर सकता है। ये तुमको एनालाइज करना पड़ेगा कि कौन सा सब्जेक्ट कमजोर है। अगर मानते हैं कि तुम्हारा साइंस कमजोर है तो तुम बाहर चले गए, अगर मानते हैं कि तुम्हारा बिहार स्पेशल कमजोर है तो तुम बाहर चले गए, बिहार स्पेशल हम ही पढ़ा रहे हैं तुमको, वो वीडियो मोर देन इनफ है। तो अगर तुम ये सब नहीं करोगे तो बाहर चले जाओगे। तो ये वो समय है कि इस होल को तुम प्लग करो, अभी टेस्ट सीरीज के चक्कर में मत पड़ो। नोटिफिकेशन के बाद टेस्ट सीरीज हम लोग भी लाएंगे, मार्केट में भी अवेलेबल होगा, जिसका तुमको उचित लगेगा उसको तुम कर लेना। इस बार टेस्ट सीरीज ऑफलाइन मोड में भी होगा और ऑनलाइन मोड में भी होगा, तो जो तुम्हारी इच्छा रहेगी तुम कर लेना, पर अभी टेस्ट सीरीज का समय नहीं है। अब ध्यान से देखो, तो अभी Tarkash में बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, उसको हम तुमसे नींद में उठाकर पूछेंगे। तुमको ये बताना होगा कि सर देखिए इसका कायदे से आंसर कैलकाटा होना चाहिए, पर BPSC ने इसका आगरा आंसर दिया है, एग्जाम में हम आगरा टिक करेंगे। ऐसा ही आपके Tarkash में हमने लिख के दिया है कि भाई कायदे से इसका सी होना चाहिए, पर BPSC ने ए माना है तो तुम भी ए मानना, ऐसे तुमको ध्यान होना चाहिए। फिर तुम प्रैक्टिस बुक को खत्म कर लोगे। फिर देखो दो बजे से छः बजे के बीच का जो समय है तुमको हमने भरपूर टाइम दे दिया है कि तुम ब्रेक ले लो। देखो एक बॉडी का एक फिजिकल पार्ट है और एक बॉडी का मेंटल पार्ट है। फिजिकल पार्ट तो तुम वॉक से ठीक कर सकते हो, तुम जिम जा सकते हो, रनिंग कर सकते हो, ब्रिस्क वॉक कर सकते हो, पर जो मेंटल पार्ट है इसका क्या करोगे? तो मेंटल पार्ट के लिए तुमको कुछ मेडिटेशन करना पड़ेगा, कुछ योगा करना पड़ेगा, कुछ भी करना पड़ेगा। तो जो सुबह वाला टाइम है आठ बजे से आठ पैंतालीस के बीच में, इसमें दस मिनट पाँच मिनट निकाल के तुम मेडिटेशन कर सकते हो। आठ पैंतालीस कोई सैक्रोसैंक्ट टाइम नहीं है, इसके जगह तुम भले नौ बजे कर लो, पर इस तरह से इसको करो कि सुबह में थोड़ा सा दस मिनट योगा ही कर लो या मेडिटेशन कर लो। मेडिटेशन नहीं होता है तो तुम लोम अनुलोम विलोम जो होता है बाबा रामदेव वाला वो कर लो, डीप ब्रीदिंग कर लो, पर वो मेंटल जो है ना, मेंटल स्ट्रेंथ और मेंटल कैपेबिलिटी बहुत मैटर करता है। तो बॉडी के लिए तो तुम काम कर लोगे, पर मेंटल स्टेट के लिए भी तुम काम करोगे। अब देखो दो बजे से छः बजे के बीच में तुम सो सकते हो, रील देख सकते हो, जिम जा सकते हो, यूट्यूब कर सकते हो, घर पर बात कर सकते हो, मम्मी से पापा से, ऐसे व्यक्ति के साथ टच में रहो जो तुमको पॉजिटिविटी देता है। नेगेटिव व्यक्ति से थोड़ा सा परहेज करो, दूर जाने की कोशिश करो। तो देखो तुमको पर्याप्त हमने टाइम दे दिया है कि तुम ब्रेक ले सकते हो। अभी तक तुम चार घंटा पंद्रह मिनट पढ़ चुके हो, आधा वक्त तुम पढ़ चुके हो। अब तुम देखो जो भी तुमको स्लॉट हम दे रहे हैं दो दो घंटा का दे रहे हैं, क्योंकि टू आवर्स में बॉडी फटीग कर जाएगा। तो कुछ लोग बोलेंगे कि सर बॉडी तो एक घंटा तक ही फोकस कर सकता है। हाँ, हम कहाँ कहें कि नहीं फोकस कर सकता है, पर भाई आपको एग्जाम तो दो घंटा फोकस करना है। बहुत लोगों को तुम एग्जाम में देखना कि फैटिगनेस आ जाता है कि सर अब बनाने का मन ही नहीं कर रहा था, सर एफिशिएंसी गिर गया था, क्योंकि भैया आपको दो घंटा कभी बैठने का आदत लगा ही नहीं है।
एक आपको हमने सुबह में दे दिया कि 12 से 2 आपको बैठना ही है। अब फिर हम आपको बॉडी को देखो, बॉडी इस तरह का चीज़ है, इसको तुम जितना ट्रेन करोगे, इसको जितना रगड़ोगे उस तरह का हो जाएगा। अगर तुम इसको आराम दोगे तो नहीं हो पाएगा। ये सब जो लॉजिक है कि नहीं एक घंटा ही फोकस होता है, अरे भैया तुम 2 से 6 घंटा तुम रिलैक्स होके आए हो, जिम करके आए हो, घर से फोन से बात करके आए हो, दोस्त यार से बात करके आए हो, अब तुमको क्या है, तो तुमको 6 बजे से 8 बजे तक 2 घंटे के स्लॉट में जितना भी थकना है थको, पर बैठ के पढ़ना पड़ेगा। इसमें कोई भी एक सब्जेक्ट ऑफ योर चॉइस चुन लो। हिस्ट्री पढ़ना है तो आज हिस्ट्री पढ़ लो, ज्योग्राफी पढ़ना है तो ज्योग्राफी पढ़ लो, इकोनॉमिक्स पढ़ना है तो इकोनॉमिक्स पढ़ लो, पर साथ में तुम एक मेंस आंसर राइटिंग करोगे टिल नोटिफिकेशन। जब तक नोटिफिकेशन नहीं आता है, अगर आंसर नहीं लिख रहे हो तो यकीन करो कि मेंस में तुमको दिक्कत होगी। नोटिफिकेशन के बाद आंसर राइटिंग छोड़ देना, पर अभी एक उत्तर रोज लिखोगे। और अगर तुमको लिखकर अगर चेक कराना है तो निपुण प्रोग्राम चलता है, वो 400-500 रुपया में कोर्स चलता है भाई, उसमें तुम्हारा डिटेल आपको हम लोग इवेल्युएशन प्रोवाइड करते हैं, आपको मॉडल आंसर देते हैं, सब चीज़ देते हैं, तो आप उसके थ्रू कर सकते हैं। अगर आपको ये नहीं पसंद है तो अपने कोई दोस्त को पकड़ लीजिए जो काबिल है, उससे बोल के अपना कॉपी चेक करा लीजिए। अपने दोस्त या भाई बहन को करके एक फीडबैक जरूर ले लीजिए, जरूरी नहीं है कि आप इसको ही ज्वाइन करें। फिर तुम आधा घंटा का ब्रेक ले लो, खाना खा सकते हो, घर पे बात कर सकते हो या कुछ भी कर सकते हो। एक राउंड और अपने आप को फोर्स करने की कोशिश करना, 8:30 से 10:30। हम मानते हैं कि थोड़ा सा मुश्किल होगा, पर तुम 8:30 से कम से कम 10 बजे तक जरूर फोर्स करना अपने आप को, और 10 बजे के बाद तुम फ्री हो, तुमको जो करना है करना। पर अभी इस समय बैठोगे तो तुम्हारी इफिशियंसी गिरी रहेगी, तो तुमको असिस्टेंस प्रोवाइड करने की जरूरत है। तो तुम इस समय वीडियो लेक्चर देख सकते हो। अगर हम बिहार स्पेशल पढ़ाएं तो बिहार स्पेशल का वीडियो लेक्चर देख लो, ज्योग्राफी हम पढ़ाते हैं वहाँ पे देख लो, इकोनॉमिक्स देख लो, हिस्ट्री देख लो, कुछ और देखना है देख लो, क्योंकि वीडियो लेक्चर में आपको उतना ध्यान देने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, क्योंकि सामने वाला असिस्टेंस प्रोवाइड कर रहा है, हंसी मजाक करके कुछ आपको पढ़ा रहा होगा। तो वीडियो लेक्चर उस समय करना। उसी समय न्यूज़पेपर का डिस्कशन सुन लो जो हम लोग के फ्री इनिशिएटिव है, या उस समय शाम में न्यूज़पेपर पढ़ लो, या अगर करंट अफेयर्स का कोई वीडियो देखना है तो वो देख लो। पर यहाँ पे फिर खींचो, अगर तुम टोटल टाइम देखोगे तो 8 घंटा 15 मिनट हुआ। अगर मानते हैं कि कुछ चेंज होके अगर तुम 7 घंटा भी वक्त निकाल ले रहे हो on a daily basis, my dear friends, it is more than enough for you to clear this exam. हमसे स्टाम्प पेपर पे लिख के ले लो। अगर नहीं हुआ तो तुम बताना। इसको ईमानदारी से मात्र तुमको 2 महीना फॉलो करना है यार। अगर 60 दिन फॉलो करने से अगर तुमको SDM की नौकरी मिल जाती है तो यकीन मानो इससे खूबसूरत इन्वेस्टमेंट और कुछ नहीं हो सकता है। बाकी आपकी मर्जी रहेगी। बाकी मैं पुनः कहना चाहता हूं कि ये चीज़ सैक्रोसैंक्ट नहीं है कि 8:45 से 9:45 भी हो सकता है, आपके हिसाब से आप उसको चेंज कर लीजिएगा। बट ये सैक्रोसैंक्ट है कि 12 से 2 वाला टाइम को आपको पढ़ना ही पढ़ना है, आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं। This is the only way out to clear this examination. Body को, बायोलॉजिकल क्लॉक को एडजस्ट करना होगा। लास्ट 7 दिन और 10 दिन में एडजस्ट नहीं होगा। यही होता है कि आप एग्जाम में देखिएगा कि सर आता हुआ गलती कर दिए, एग्जामिनेशन टेम्परामेंट गड़बड़ा गया, सर बॉडी क्लॉक एडजस्टेड था ही नहीं, आपने बॉडी को ट्रेन किया ही नहीं था, अचानक आप उसको एक शॉक देते हैं कि 2 घंटा तुम बैठ के सोचो, नहीं सोच पाया बॉडी।
तो आप अपने आप को अभी से ट्यून अप करिए। देखिए, आप नहीं करेंगे, आप अपने कंफर्ट जोन में रहेंगे तो भाई सीट दो सौ, सौ, दो सौ सीट ही SDM का है, सामने वाला मेहनत करके उसको कर लेगा। तो अगर आपको लगता है कि सर हमसे नहीं होगा, थर्ड पर्सन रेडी है ये चीज़ करने के लिए, उस पद को पाने के लिए वो कर लेगा। आपको लगता होगा कि ये सब छोटी मोटी चीज़ें हैं सर, पर यकीन मानो ये सब छोटी मोटी चीज़ें से ही तुम्हारा एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन से सिलेक्शन नहीं होता है। And this is what is called the examination temperament. आपने अपने बॉडी को तैयार नहीं किया, मेंस में जाओगे तो तीन तीन घंटा कैसे लिखोगे, हाथ कांपने लगेगा, हाथ थरथराने लगेगा, कुछ भी नहीं होता है, है ना। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए इसको फॉलो करना। जो भी महिला वर्किंग है या हाउस वाइफ हैं या जो भी वर्किंग प्रोफेशनल्स हैं, अगर आपको अपने लिए कुछ वीडियो बनवाना होगा तो बोलिएगा कमेंट सेक्शन में, उसको हम जरूर बना देंगे। और अगर आपको micro listing of the topics चाहिए या किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा, हम लोग उसका वीडियो बना देंगे। Signing off for the day, Rohit.